Welcome to YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer baby frock for four to five year baby girl, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने दो मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक से तीन रेक्टेंगल पीसेस कट किए हैं, जिसे तीनों को इस तरीके से हमने टू फोल्ड किया हुआ है, तीनों को साथ में। और यहाँ पे अब हमें मार्किंग करनी है। तो फोल्ड एरिया से शोल्डर हम लेंगे फाइव इंचेस और यहाँ से आर्म होल हमें लेना है फाइव इंचेस और हमें लाइन ड्रॉ करनी है दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए। अब यहाँ पे चेस्ट का पार्ट हम लेंगे एट इंचेस, हल्का सा राउंड शेप देते हुए आर्म होल ड्रॉ करना है इस तरीके से। और ऊपर से फ्रॉक की लेंथ हमें लेनी है ट्वेंटी फाइव इंचेस और यहाँ से ब्रॉडनेस हम लेंगे सिक्सटीन इंचेस और यहाँ से लाइन को क्रॉस में एक्सटेंड करते जाना है हमारे लेंथ तक इस तरह से। और यहाँ से हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे नीचे वाले बॉर्डर पे। अब नेक के ब्रॉडनेस हम यहाँ पे लेंगे टू एंड हाफ इंचेस और लेंथ हमें लेनी है टू एंड हाफ इंचेस और वन इंच फ्रंट और बैक के लिए राउंड शेप देते हुए नेक ड्रॉ करने हैं। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है और यहाँ पे बैक का पार्ट हमने अलग कर लिया है और यहाँ पे फिर से हमें फ्रंट पार्ट के लिए नेक कट करना है। तो फ्रंट पार्ट के लिए हमने दो पीसेस कट कर लिए हैं यहाँ पे और इसे ओपन करेंगे और बैक साइड के लिए एक पार्ट हमने कट किया है इस तरह से। डबल लेयर के लिए हमने फ्रंट साइड के लिए दो पीसेस हमने कट कर लिए हैं। तो फ्रंट साइड का एक पार्ट यहाँ पे हम अरेंज करेंगे और इससे हम अपर लेयर बनाएंगे। तो यहाँ से नीचे वाले बॉर्डर से हमें शेप ड्रॉ करना है हल्का सा राउंड शेप में। तो यहाँ से हम हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करते जाएंगे और आर्म होल का जो एंड है वहाँ तक हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है इस तरीके का पैटर्न के लिए। अपर लेयर के लिए यहाँ पे हमने मार्किंग कर ली है और हमें इससे कट कर लेना है।
तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है। तो इस तरीके से फ्रंट साइड के लिए अपर लेयर हमने यहाँ पे कट कर लिया है और फ्रंट पार्ट का जो मेन पार्ट है इसे यहाँ पे अरेंज करेंगे और इसके ऊपर सेकंड पार्ट को हमें सीधा रखना है, जो हमारा अपर लेयर है फ्रंट साइड का। आर्म होल और नेक पार्ट को अच्छे से मिलाते हुए इस तरीके से अरेंज करना है और इस तरीके से दोनों पार्ट्स को अच्छे से अरेंज करेंगे एक दूसरे के ऊपर। ये हमारा फ्रंट का पार्ट हमने रेडी किया है। अब यहाँ पे सबसे पहले अपर लेयर की जो ये बॉर्डर है, इससे हमें रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद इसके ऊपर बैक का पार्ट हम उल्टा रखेंगे और हमें शोल्डर अटैच करने हैं। तो ये देखिए हमने इस तरीके से बॉर्डर को भी फोल्ड कर लिया है और शोल्डर भी हमने अटैच कर लिए हैं। अब यहाँ पे फ्रंट का जो मेन लेयर है, इसके ऊपर हमें सेंटर मार्क करना है इस तरीके से। और यहाँ से सेंटर से हमें शेप ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे मेन लेयर पे। तो आर्म होल का एंड है, वहाँ से टेन इंचेस डाउन पे हमें मार्क करना है और यहाँ से हम हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे सेंटर तक। ये हमारा फ्रंट का मेन लेयर है और इससे भी हमें कट कर लेना है पैटर्न के लिए और हमें इसे कट करना है। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है इस तरीके से और इसकी बॉर्डर को भी हमें रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है यहाँ से यहाँ तक वन बाय वन। और बैक पार्ट की नीचे वाला बॉर्डर को भी हमें रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलेक्ट कर लेना है। तो देखिए हमने सभी बॉर्डर्स को इस तरीके से हमने फोल्ड कर लिया है तीनों पार्ट्स की वन बाय वन। और ये हमारा बैक का पार्ट है जिससे हमें टू फोल्ड करना है यहाँ पे। और टू फोल्ड करते हुए सेंटर से फोल्ड करना है और सेंटर पे हमें कट लगाना है। तो फोर इंचेस डाउन तक हमें कट लगाना है और वापस हम इसे ओपन करेंगे बैक साइड के लिए।
और यहाँ पे हमने फैब्रिक से स्टिप्स कट की है, जिससे आर्म होल पे हमें उल्टा रखना है, नेक पार्ट पे उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है। ये देखिए हमने इस तरीके से स्ट्रिप्स को रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लिया है और आर्म होल्स और नेक पार्ट्स हमने रेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पे हमने दो स्ट्रिप्स कट की है, जिससे रफल बना के हमें अटैच करना है फ्रंट साइड पे फ्रॉक को डेकोरेट करने के लिए। तो जिसकी लेंथ हमने ली है 50 इंचेस, दोनों की हमने सेम रखी है लेंथ और ब्रॉडनेस हमने ली है 8 इंचेस और 3 इंचेस। अब सबसे पहले यहाँ पे स्टिप्स की नीचे वाले बॉर्डर को हमें रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है और स्ट्रिप्स में हमें दोनों साइड को फोल्ड करना है। इस तरीके से रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करेंगे। तो ये देखिए हमने सिलाई कर ली है, दोनों बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है और यहाँ पे नीचे वाले बॉर्डर को हमने फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पे अपर बॉर्डर पे हम बड़े नंबरों की सिलाई करनी है और यहाँ पे सेंटर पे हमें बड़े नंबरों की सिलाई करनी है और हमें गैदरिंग करना है। तो एक धागे को अलग करके यहाँ पे हल्के हाथ से खींचेंगे और पूरी लेंथ में गैदरिंग करना है और यहाँ पे रफल रेडी करेंगे हम इस तरीके से। और यहाँ पे भी हमें रफल रेडी करनी है। तो ये देखिए हमने दो रफल्स यहाँ पे रेडी कर ली है और इससे हमें यहाँ पे फ्रंट साइड पे हमें अटैच करना है। तो फ्रंट साइड को यहाँ पे ओपन करेंगे, दोनों लेयर को यहाँ पे अरेंज करना है फ्रंट साइड के। अब यहाँ पे हमें मार्किंग करनी है रफल अटैच करने के लिए। तो यहाँ से 6 इंचेस डाउन पे हम मार्क करेंगे और यहाँ पे नेक लाइन से four and half inches down पे मार्क करना है इस तरीके से। और यहाँ से हमें इस तरीके का शेप ड्रॉ करना है तीनों पॉइंट्स को मिलाते हुए। अब यहाँ पे इस मार्क को मिलाते हुए इस रफल को हमें इस तरीके से अरेंज करना है और ऊपर से सिलाई करते हुए इसे अटैच करना है। और, और इसके बाद जो हमारे सेकंड रफल है इसे भी इसके ऊपर हमें सीधा रखना है मार्क को मिलाते हुए और हमें सिलाई करनी है। ये देखिए हमने इस तरीके से, तो देखिए हमने बॉर्डर को क्लोज करते हुए रफल्स यहाँ पे अटैच कर ली है। अब यहाँ पे दोनों पार्ट्स को रॉन्ग साइड पे टर्न करना है इसकी फिटिंग के लिए। तो 1 इंच की डिफरेंस पे हम सिलाई करेंगे दोनों साइड से, फ्रॉक को फिटिंग कर लेना है।
तो देखिए हमने इस तरीके से फ्रॉक को फिटिंग कर लिया है और इसी के साथ ही डिज़ाइनर रफल बेबी फ्रॉक हमारा रेडी है। दोस्तों, अगर आपको ये हमारा डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और उस बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाली सब वीडियोस की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.